हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल यह देखिए आज मैं बहुत ही सुन्दर बेबी बूट लेकर आई हूं यह दो कलर से बनाया है मैंने और बहुत ही सुन्दर है यह देखिए आप दोनों साइड से और पहनने के बाद तो यह बहुत ही सुन्दर लगता है एकदम जूत ही जैसे बन जाता है यह देखिए इसमें मैंने फिप्टीवन पंदे डाले और यह नीचे से बनाया गया है यह देखिए यह इसका शोल है इस परकार से यह बहुत ही सुन्दर बना है अब मैं आपको इसको बनाना बताऊंगी कैसे बनाया मैंने अगर आपने हमारा चैनल सस सब्सक्राइब कीजिए और पसंदायत लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट कीजिए अब मैं बनाना बताती हूं कैसे बनायाँ फिटीवन फंदे डालें और इस में अब यह एक दो तीन चार और पांच पांच लाइएं उल्टी साइड डलीएं और छैस लाइए मैंने पांच और छे अब इन इस फंदों को हम तीन बाग में डिवाइड करेंगे यह फिटीवन फंदे हैं यानि कि सत्रा सत्रा फंदे हम तीन इस्षों में बाट लेंगे तो पहले में सत्रा फंदे नीले कलर से बनाती हूं यह देखिए हमें दागा उल्टी साइड से जोड़ना है सीधी साइड से नहीं जोड़ना है यह देखिए कितने होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ हाट शोला और एक सत्रा यहां पर हमारे सत्रा फंदे नीले कलर के होगे अब हम दूसरा कलर लगाएंगे मैंने वाइट कलर लगाया है आप कोई भी कलर डालिए यहां पर मैं वाइट कलर लगा रही हूं इस परकार से आप मैं सत्रा फंदे वाइट कलर कर बनाओंगी च्यार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ये ग्यारा, बारे, तेरे, ये चोदे, पंदरे, शोले, और ये सत्रा अब मैं यहां पर ये देखे, दूसरा कलर लगा रही हूँ, ये दूसरा दागा बांद रही हूँ, यहां पर हम दूसरा दागा बांदेंगे, ये सत्रा फंदे हम दूसरे दागे से बनाएंगे, इसमें हमने अलग-अलग दोनों साइड में अलग-अलग दागा लगाना पड दागा हमेंसे उल्टी साइड से बान दिए ये 17 फंदे हमने दूसरे दागे से बना लिए अब ये देखिए इधर से हमें क्या करना है मैंने ये थोड़ा सा डिजाइन डाला है इस पर दो फंदे सीधे किए दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा फिर दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा इस परकार से मैंने इन 17 फंदों को बनाया है दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा अब हम इस दागे को यहां पर वे पिछे की साइड करके छोड़ देंगे और वाइट दागे को साथ लेंगे तब इसको इस परकार से इस परकार से दबा देंगे नीला उपर से नीचे चला जाएगा और इसको इस परकार से दबा कर यह देखिए यहां पर हमें क्या करना है इस वाइट वाले फंदे को पल्ट ना है ऐसी पल्ट करें अब हम इसका दो का एक बनाएंगे यहां पर दो का एक बनाएंगे ऐसे और बाक्ती फंदे हम सीधे उतारेंगे इस परकार से सीधे उतार लेंगे अब हमारे यहां पर दो फंदे सफेद बच गए अब इन दोनों फंदों को इस साइड से बनाएंगे इस परकार से आगे की साइड से स्लाइड डालेंगे और दो का एक बना देंगे ऐसे और यहां पर इसका होल ना बने इसलिए हमें इस दागे को इधर ले जाना है और नीले दागे को इसको दबा कर इस परकार से आगे लेके आना है जिससे हमारा यहां पर होल नहीं बनेगा और हमारा फंदे यह दागा दब जाएगा यह इस परकार से बनाएंगे दो फंदे हम उन्टे बनाएंगे यह देखे यहाँ पर होल नहीं रहेगा और एक फंदे को ऐसे उतारेंगे दो फंदे फिर उन्टे बनाएंगे फिर एक फंदे को ऐसे उतारेंगे इस परकार से हम डिजाइन डाल देंगे और हमारी जुराब पलेन नहीं रहेगी इदर दोनों साइड में हमें इसी परकार बनाना है और बीच का हिस्सा जो है यह वाइट ही बनेगा अब देखिए उल्टी सलाई हम कैसे करेंगे उल्टी सलाई में हमें इन सब फंदों को बनाना है जो उतारा था उसको भी और जो उल्टे बनाए थी उसको भी इस परकार से पूरी सलाई को हमने उल्टा कंप्लीट करना है लेकिन वाइट में वाइट बनाना है और नीले में नीला अब यहां पर यह देखिए यह white color चलेगा तो इस white color को इस दागे को हम यहां पर छोड़ देंगे और इस white दागे को पकड़ दिए इसको ऐसे दबा कर इसको इधर ले लेंगे और फिर यहां से बनाएंगे दोनों सलाईयों में दागे को दबाते रहें फिर बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये हमने दूसरे कलर से बनाया है नहीं जोड़ाएगा अब ये पूरी सलाई हम उल्टी कम्प्लीट करेंगे और सीदी साइड से फिर बताएंगे कैसे बनाएं ये देखिए यहां पर फिर ऐसे ही ये हमारी उल्टी सलाई कम्प्लीट हो गई अब सीदी साइड सीदी साइड में इधर जो ये डिजाइन है इसको इसी परकार बनाना है दो उल्टे ये बिना बनाएं फिर दो फंदे उल्टे फिर बिना बना ऐसे ही सलीप करना है ये देखिए इस दागे को पीछे करेंगे इसको सलीप करेंगे ये पूरा उपर तक ये पोर्शन हमारा ऐसे ही जाएगा जब तक हमारे ये वाइट वाले फंदे बिल्कुल कट नहीं जाते एक फंदा बच जाएगा तब तक हमें इसको दोनों साइड से इसी परकार गटाना है ये देखिए मैं गटा कर दिखाती हूँ आपको पहले भी मैंने बताया है ऐसे ही इसको अब भी इसी परकार से करना है इस फंदे को पल्टना है ऐसे पल्टने के बाद इन दोनों को पीछे की साइड से ऐसे पीछे की साइड से बुनना है अब पूरी स्लाई इसी परकार से बनानी है दोनों साइड से इसी परकार से गटाना है जब तक इसके सारे फंदे पूरे नहीं हो जाते वाइट कलर के तब तक ऐसे ही गटाते जाना है आप भी गटाईए और मैं आपको कंप्लीट करने के बाद दिखाऊंगी अगर ये फंदे कैसे पूरे किये ये देखिए इधर से मैंने एक कम कर दिया इधर से भी अब मैं इन दो फंदों का ये देखिए दो फंदे पचें इन दो फंदों का आगे की साइड से ऐसे एक फंदा बना दूँ गए ऐसे और ये ऊपर तक इसी परकार पूरा बनाते हुए जाना है आपको ये भी दोनों साइड बराबर चल लिए और ये भी अब कम्प्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूं कि ये मैंने कैसे किया अभी मैं एक बार कम्प्लीट कर लेती हूं फिर बताऊंगे ये देखिए अब मैंने ये पूरी गठाई कर लिए यहां पर हमारे तीन फंदे बच गए अब इन तीन फंदों को क्या करना है ये देखिए आप इस प्रकार से आप पहले पूरी दोनों साइड से गठाई कर ले और अब ये देखिए आप इस फंदे को निकाल कर इस तरह से इसको पहले ले लेंगे हम और ये बीच वाले फंदे को उपर से ले लेंगे और तीनों का ये देखिए तीनों का अब हम एक बना देंगे इस तरह से ये तीनों फंदों का एक बन गया अब यहां यहां पर हमारा सफेद दागा कतम हो जाएगा और हम दूसरा दागा चालू करेंगे उटी श्लाइशे अब आगे आगे नीला दागा लगा हिया जैसे पहले बना रहे थे उसी परकार से बनाई दो फंदे उटे और एक शिलीप किया हुआ यह हमारी पूरी स्लाई कंप्लीट होगी और हमारी कटाई भी पूरी होगी है अब हमें क्या करना है अब हमें चार स्लाई उटी उटी बनाने है फिर हमें डोरी डालने के लिए रिंग बनाने जो जाली डालते हैं वो बनाने है पहले हम चार स्लाई बनाएंगे और इस वाइट दागे को यहीं पे छोड़ देंगे इस वाइट दागे को यहां पकट करके और इसके साथ गाठ लगा देंगे इस दागे के साथ इस प्रकार से गाठ लगा दें जिससे हमार दागा खुले नी और इन पंदों को निलाई बना लें कि पूरी स्लाई हमारी इसी तरह से बनेंगी अब यह च्यार लाइने हम इसी प्रकार से बनाएंगे यह उल्टी स्लाई होगी हमारी अब यहां पर यह डिजाइन बंद करके हम उल्टा ही डालेंगे यहां पर भी उल्टा उल्टा स्लाई डालेंगे ऐसी अब मैं च्यार स्लाई डालके फिर आपको दिखाती हूं यह देखिए इस परकार से हम यह च्यार स्लाई डालेंगे जैसे अब शरू किया है यह मैंने च्यार स्लाई डाल लिए देखिए दो डोड इधर बनाई और दो ही इधर बन गई तो हमारी यदा च्यार स्लाई कीम्प्लीट हो गी अब मैं इस पर आपको जाली डालके दिखाऊंगे यह देखिए यह दो फण दिखै बनाये फिर दागा आ गय किया-ih और दो क एक किया, फिर एक फंदा सीधा बनाया, फिर दाग्या आग्य किया, फिर दो फंदों का एक बनाया, इसी प्रकार से पूरी स्लाई कम्प्लीट करनी है, दाग्या आग्या किया, और दो फंदों का एक बनाया, एक फंदा सीधा साथ में सीधा उतार दे, फिर दाग्या आग्या फिर दो का एक बनाया फिर एक फंदा साथ उतारा इसी परकार से पूरी सलाई हम कंप्लीट करेंगे यह हमारी जाली पढ़ जाएंगी जहां हमने डोरी डालनी होती है झालनी होती है यह जाली डाल दी अब उल्टी सलाई हम उल्टी कंप्लीट करेंगे जो हमने दागा उपर से गुमाया है इसको हमने बनाना है यह दागा जो उता है इसको हमने बनाना है उतारना नहीं है इस परकार से बनाईए यह देखिए यहां से हम इसको बना लेंगे पूरी सलाई हमने इसी परकार से बनानी है यह हमारी उटी सलाई कम्प्लीट होई अब हम यह देखिए यह हमारी डोरी डालने के लिए होल बन गए है अब फिर हम डोरी इसमें से डाल देगे अब हम ऊपर चैर सलाई उल्टी बनाएंगे और इसको कम्प्लीट कर देगे चैर लाईने डाल कर इस परकार से उल्टी उल्टी यह देखिए मैं इस पर दिखाती हूं आपको ये मैंने चैर लाइन उल्टी उल्टी डाली है यानि कि चैर लाइनों में हमारी आठ सलाई होती है आठ सलाई ये बना कर मैं कम्प्लीट करके फिर आपको दिखा दूँ धन्यवाद अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करने है